सभी को नमस्कार। आर्य इतिहास टीम और Arya EduApp की तरफ से RPSC स्कूल व्याख्याता परीक्षा में चयनित सभी परीक्षार्थियों को हार्दिक बधाइयाँ। विद्यार्थियों ने मेहनत की और उनकी मेहनत रंग लाई, सफलता विद्यार्थियों की है। मुझे खुशी इस बात की ज़रूर होती है कि चयनित में फर्स्ट रैंक से लेकर आखिरी रैंक तक सभी विद्यार्थियों के पास आर्य भारतीय इतिहास थी, आर्य विश्व इतिहास भी थी। हालांकि इसका क्रेडिट सफलता का विद्यार्थियों को ही जाता है, क्योंकि अगर सफलता का क्रेडिट आर्य भारतीय इतिहास को दिया जाए तो असफल होने वाले उन पचास हज़ार से अधिक विद्यार्थियों के लिए भी मैं ही जिम्मेदार होऊंगा। इसलिए बिगनिंग में ही मैं <clears throat> इस सेशन का मेरा उद्देश्य यही है कि सफलता और असफलता के बीच में जो माइनर सा अंतर रह जाता है हार्ड वर्क का, उसके ऊपर थोड़ी सी जानकारी दी जाए और किस डायरेक्शन में एफर्ट किया जाए कि भावी परीक्षाओं में असफल नहीं हो। इस बार कट ऑफ जो रही है वो 260 के लगभग ओबीसी की, 270 के लगभग जनरल की रही है। मेरा ये मानना है कि अगर हम सही डायरेक्शन में थोड़ा सा विद्यार्थियों की डायरेक्शन और सही होती है तो ऐसा तो नहीं है कि सीटें बढ़ जाती, लेकिन कंपटीशन थोड़ा और ज़्यादा टफ हो जाता। 20 से 25 नंबर और ज़्यादा, यानी ओबीसी की कट ऑफ दो सौ अस्सी पिचासी तक जा सकती थी। हालांकि मैं हमेशा मेरी ऑफलाइन क्लास में भी यही विद्यार्थियों को कहता था, लेकिन विद्यार्थी फिर अंतिम समय में कुछ चीज़ों से भटक जाते हैं। दो चीज़ें मैंने विद्यार्थियों में नोट की हैं। एक तो अपने ऊपर आत्मविश्वास की कमी। पहली जो चीज़ है वो विद्यार्थियों में आत्मविश्वास की कमी है कि जिस विद्यार्थी को सेल्फ कॉन्फिडेंस है वो कहीं भी असफल नहीं होता है। पहली चीज़ है, this is the foundation on which your success will be best. इसके ऊपर, इस आधार के ऊपर आपकी सफलता निर्भर करेगी। और दूसरा है कि विद्यार्थी अपने स्टडी मटेरियल के ऊपर भी यकीन नहीं करते हैं, मटेरियल पर अविश्वास। लास्ट टाइम में मैं देखता हूँ कि हज़ार हज़ार दो दो हज़ार पन्नों की पिछले दस पंद्रह दिन में, एग्ज़ाम से दस पंद्रह दिन पहले ही बहुत सारा पीडीएफ मैटर ला के इकट्ठा कर लेते हैं, जो आपके पास पहले पड़ा है उसके अलावा और आ जाता है। ये दो प्रमुख कारण हैं।
जिसके कारण अंतिम समय में विद्यार्थियों के कॉन्फिडेंस, आत्मविश्वास में भगदड़ मच जाती है, परीक्षा हॉल में स्ट्रेस मैनेजमेंट नहीं हो पाता। तो the first point is that how to manage stress in the exam hall. और दूसरा पॉइंट है आप स्टडी मटेरियल को कैसे प्रॉपर यूज़ करें। सभी के पास आर्य किताब है, मैं कई बार कह चुका हूँ, आर्य किताब की भी ज़रूरत नहीं है, आर्य भारतीय इतिहास की भी ज़रूरत नहीं है, किरण वाली किताब से भी काम चल जाएगा, हंड्रेड परसेंट काम चल जाएगा। हम लोग तो किरण की किताब पढ़ के ही पास होते थे और उससे भी काम चल जाएगा, बल्कि उससे भी कोई कम वर्जन है उससे भी काम चल जाएगा। लेकिन एक्टिव इन्वॉल्वमेंट तो स्टूडेंट के बिहाफ पे होने, उसके लिए पिछले वर्षों के पेपर और एग्ज़ाम के ट्रेंड को एनालिसिस करना बहुत ज़रूरी है। वो काम कैसे करें और उस चीज़ पे यकीन कैसे करें, क्योंकि अब मार्केट में क्या होता है कि कमर्शियल एस्पेक्ट से काम करने वाले बहुत सारे लोग हैं, अनलिमिटेड मोटी बुक्स हैं, अनलिमिटेड मैटर है, उसमें से एक पर्सन ज़्यादा आ जाएगा, अलग आ जाएगा, उसके आधार पे चीज़ों को मिसगाइड कर दिया जाता है। ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है और बहुत ज़्यादा एक I would like to say that it is a criminalised effort, एक आपराधिक प्रकार का भी प्रयास कई बार इसको मैं तो उसी की कैटेगरी में मानूंगा कि स्टूडेंट्स को ब्लफ कर दिया जाता है। सोशल मीडिया इसके लिए ये प्लेटफार्म बहुत बड़ा एक प्लेटफार्म बन गया है जिसके माध्यम से विद्यार्थियों को मिसगाइड किया जाता है। अदरवाइज़ ये कट ऑफ इतनी नीची नहीं रहती। पेपर टफ था, लेकिन यहाँ पर <clears throat> 200 जैसे टॉप 10-12 रैंक के आसपास 300 नंबर बन रहे हैं और लास्ट में 260 पे सारे सिमट रहे हैं। तो कहीं ना कहीं विद्यार्थियों के लिए प्रयास एक्स्ट्रा एफर्ट करने की, अपने आप को एक्सेल करने की, पास विथ फ्लाइंग कलर्स, ये बहुत सारी संभावनाएं इसमें हैं। चलिए, ये मैं पहले भी बहुत बहुत बार बता चुका हूँ और समझदार को इशारा काफ़ी होता है, जिसको हिंट मिल गया वो ये चीज़ें कर लेगा। पढ़ने के लिए एक गाइड सफिशिएंट है और उसमें आर्य भारतीय इतिहास और आर्य विश्व इतिहास इतिहास के पोर्शन के लिए सफिशिएंट है। मेरी शिक्षा मनोविज्ञान की भी किताब है और भी बहुत सारी किताब है। मैं ये कह रहा हूँ आर्य के अलावा बाकी कोई भी पब्लिकेशन है, सभी अपने लेवल पे बेस्ट करते हैं, लेकिन एफर्ट आपके बिहाफ पे जो होने वाला एफर्ट है, वो जो डिफरेंस क्रिएट करता है, वो सभी का अलग अलग होता है। इसलिए अपने एफर्ट को राइट डायरेक्शन में पिछले वर्षों के क्वेश्चन सॉल्व करते हुए कीजिए। और इसी दिशा में मैंने पिछली बार जो एक स्कूल लेक्चरर के लिए टेस्ट सीरीज शुरू की थी, विद्यार्थियों की मांग थी, हालांकि इस प्लेटफॉर्म पे मैं नहीं आना चाहता था, लेकिन विद्यार्थियों की मांग पर ये टेस्ट सीरीज शुरू की। उस टेस्ट सीरीज में लगभग तीन हज़ार स्टूडेंट एनरोल हुए, लेकिन उसमें मुझे कई शॉकिंग एक्सपीरियंस हुए। स्थिति ऐसी बन जाती है कि स्टूडेंट टेस्ट ही नहीं देना चाहते हैं। लास्ट में तीन हज़ार में से लास्ट में सौ टेस्ट ही पाँच सौ चार सौ स्टूडेंट देंगे, दो सौ स्टूडेंट देंगे, यानी स्टूडेंट्स पहले ही हार मान लेते हैं। और जो स्टूडेंट टेस्ट देते हैं उन स्टूडेंट्स की हालत यह है कि लगभग seventy eighty percent student within five minute submit कर देते हैं। ये मैं स्टेटिस्टिक्स का कंप्यूटर पर बैठे बैठे आंकड़े देखता हूँ कि within five minute they submit their response, and few of them are so brilliant that they submit their response within 10 to 15 seconds, and then they expect that they would score with very high rank. उसके बाद में वो उम्मीद करते हैं कि बहुत अच्छी रैंक से वो सेलेक्ट होंगे। ये कैसे हो सकता है? मैं इतने एफर्ट करके, नॉर्मली मुझे चश्मे की ज़रूरत नहीं है, लेकिन स्टूडेंट्स के लिए अब चश्मा भी लग गया। हालांकि मेरी उम्र 49 हो चुकी है, लेकिन इस उम्र में भी मैं बिना चश्मे के देख सकता था, पढ़ सकता था, लेकिन इसके लिए ये सारी चीज़ें भी हो गई। लेकिन फिर भी स्टूडेंट को उस एफर्ट की कि मैं किस लेवल पे एफर्ट कर रहा हूँ, टेस्ट पेपर बनाने वाला किस लेवल पे एफर्ट कर रहा है स्टूडेंट्स से, मैं ये तो चाहता हूँ कि वो ईमानदारी से टेस्ट दें। और ऐसी स्थिति कि पाँच मिनट में टेस्ट देने वाला पूरे में से पूरा स्कोर कर रहा है। डिसऑनेस्टी कहाँ पे होती है? डिसऑनेस्टी वहाँ पे होती है, दो स्टूडेंट टेस्ट लेके बैठ गए, एक ने दस सेकंड में स्कोर कर दिया, दूसरे ने तुरंत आंसर की से मिला के पूरा राइट आंसर राइट रिस्पॉन्स इसको वो स्कोर कर दिया और साठ प्रश्नों की सौ प्रश्नों की जो टेस्ट सीरीज है उसको पाँच मिनट में सबमिट कर दिया। और बाद में आरपीएससी की एग्ज़ाम में जब देखते हैं तो वहाँ पे वो लास्ट के सौ में भी नहीं आते। ये स्थिति हो रही है। तो जो भी टेस्ट सीरीज़ लें, मार्केट में बहुत अच्छी टेस्ट सीरीज़ सभी लोगों ने चला रखी है। देखिए, हर आदमी अपने लेवल पे बेस्ट एफर्ट करता है। Every one tries to excel best, every one tries to excel his limitation. हर एक अपने लिमिटेशंस को एक्सेल करते हुए उससे आगे बढ़ के बेस्ट देने की कोशिश करता है। तो आप भी कोई भी टेस्ट सीरीज़ लें, उसमें ईमानदारी ज़रूर रखें कि और कोई नहीं देख रहा तो ऊपर वाला तो देख रहा है। अपने ऊपर इतना एक मॉरल गवर्नेंस ज़रूर रखें कि ईमानदारी से ये टेस्ट देवें। तो इसलिए पिछली बार वाले टेस्ट सीरीज से मैंने देखा लगभग 500 से ऊपर बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, 500 से ऊपर स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं, जितना तो मेरे को पता चला है। और भी होंगे, मैं न तो डाटा कलेक्शन में यकीन करता, मेरे पास जितने एसएमएस, फ़ोन ये सारे आए हैं, बाद में बहुतों को तो मैं समय पर रिस्पॉन्स भी नहीं दे पाया। कुछ स्टूडेंट्स से नाराज़ भी हैं कि मैं व्हाट्सएप पे सही टाइम पे उनको देख नहीं पाया। उसने फ़ोन करके बताया कि सर आपने व्हाट्सएप नहीं देखा, दो एक दिन देखा, फिर बाद में इतने मैसेज आए कि मैं नहीं देख पाया। इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ और सभी को मैं कॉन्ग्रेचुलेट करता हूँ जो सफल हुए हैं। लेकिन बात यहाँ पर असफलता की जो मैं कर रहा हूँ वो ये है कि स्टूडेंट्स लास्ट उस लेवल पे आके रह गए जहाँ से वो 25, 30, 40 नंबर और ज़्यादा स्कोर कर सकते थे, और उसी स्कोर करने में ईमानदारी से प्रैक्टिस सेट निकालना और टेस्ट देना वो कहीं ना कहीं अंतर क्रिएट कर गया। मेरी जो शुरू से जो अप्रोच रही है वो अप्रोच यही रही है कि मिनिमम मैटर में मैक्सिमम, मिनिमम में मैक्सिमम कैसे अचीव किया जाए। और इसी अप्रोच के साथ काम करते हुए मैंने भारतीय इतिहास की किताब लिखी थी जिसमें 400 पेज थे, उसके बाद में उसको बढ़ा के 616 पेज भी हुए। और मैं फिर से इसका एक शॉर्टर वर्जन तो साढ़े तीन सौ पेज का होगा, हो सकता है 400 पेज हो जाए, साढ़े तीन सौ तक ही कोशिश करूंगा कि साढ़े तीन सौ पेज की भारतीय इतिहास की किताब मैं इस वर्ष दिसंबर तक फिर स्टूडेंट्स के सामने पेश करूं, जिसमें मिनिमम में वो मैक्सिमम अचीव कर पाए। हालांकि अपनी ये 616 पेज वाली बुक रहेगी, ये थोड़ी हायर वर्जन के लिए रहेगी, लेकिन एंट्री लेवल पे ये बुक भी सफिशिएंट होगी, ऐसा मेरा विश्वास है। दिसंबर तक या जनवरी बिगिनिंग तक ये किताब स्टूडेंट्स के पास आ भी जाएगी। ख़ास तौर पर ये उन स्टूडेंट्स के लिए भी उपयोगी रहेगी जो जीके के पॉइंट ऑफ व्यू से तैयारी करते हैं, हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं। और जो बिगनर्स हैं, फ्रेश स्टूडेंट्स हैं, those who are beginners और fresh students, for entry level this book will be a good guide for them. ये एक अच्छा उनके लिए हेल्पिंग हैंड होगा, आगे के लिए स्टेपिंग स्टोन होगा, आगे के लेवल पे चढ़ने के लिए एक अच्छा लेडर, एक अच्छी सीढ़ी के रूप में साबित होगी, ऐसा मेरा विश्वास है। अब मैं टेस्ट सीरीज़ के ऊपर आता हूँ। स्टूडेंट्स की डिमांड पे फिर से मैं एक टेस्ट सीरीज़ शुरू कर रहा हूँ जो 15 अक्टूबर 2023 से शुरू हो रही है। और इस बार इस टेस्ट सीरीज़ में 70 टेस्ट होंगे। टोटल टेस्ट सीरीज़ में 70 टेस्ट होंगे और ये शुरू हो रही है 15 अक्टूबर 2023 से। 15 के बाद में अगला पेपर 19 को होगा और उसके बाद में हर संडे को होगा। हर संडे को शाम को 8 बजे इतिहास की क्वेश्चन, इतिहास का स्कूल व्याख्याता इतिहास का टेस्ट सीरीज होगी। असिस्टेंट प्रोफेसर की हमारी टेस्ट सीरीज चल रही है जिसका काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स भी आ रहा है। तो हर संडे टू संडे ये टेस्ट होंगे। इन टेस्ट में 60 इतिहास के होंगे और 10 शिक्षा मनोविज्ञान के होंगे और टोटल अगर इनमें देखा जाए 70 टेस्ट में लगभग there will be more than 4500 questions and if you attempt all these questions seriously then you can go through the whole history book, Arya history book by one go. एक टेस्ट सीरीज के माध्यम से पूरी हिस्ट्री आर्य इतिहास की किताब से आप गुजर सकते हैं, लेकिन अब ये डिपेंड करता है कि आप इसके लिए कितने सिंसियर हैं। तो टेस्ट शेड्यूल मैं आपके सामने रख देता हूँ कि इसमें टोटल 70 टेस्ट होंगे और इसमें से 45 टॉपिक वाइज टेस्ट होंगे। जैसे 9 प्राचीन भारत के टेस्ट हो गए तो 9, फिर 9 टेस्ट मध्यकालीन भारत के, 9 मॉडर्न इंडिया के, 9 विश्व इतिहास के और 9 राजस्थान के, तो टोटल 45 टॉपिक वाइज टेस्ट होंगे। फिर हर एक 9 टेस्ट के बाद में एक टेस्ट पूरे प्राचीन भारत का यूनिट टेस्ट होगा, तो प्लस एक, ऐसे होते होते 5 और टेस्ट हो गए तो टोटल 50 टेस्ट हो गए। फिर ये 50 टेस्ट होने के बाद में हर एक यूनिट का फिर से एक यूनिट वाइज टेस्ट होगा, तो ये आपके 55 टेस्ट हो गए। और इसके बाद में संपूर्ण पाठ्यक्रम का प्राचीन, मध्य, आधुनिक राजस्थान सहित, जिसमें शिक्षा मनोविज्ञान भी होगी, इन 55 टेस्टों के अलावा 5 पूरे मेगा टेस्ट होंगे, तो टोटल 60 टेस्ट तो इतिहास के हो गए और 10 टेस्ट मनो, शिक्षा मनोविज्ञान के होंगे, एजुकेशन साइकोलॉजी के होंगे, 10 टेस्ट एजुकेशन साइकोलॉजी के। इस तरह से टोटल इसमें 70 टेस्ट इस टेस्ट सीरीज में होंगे। और इसकी जो रेट है ये बड़ी रीजनेबल है, 1299 ये रेट है। और हर एक टेस्ट सीरीज में मेरी एफर्ट ये रहेगा, हर एक में 50 क्वेश्चन है, जो 45 टेस्ट है, यूनिट टेस्ट में 100 क्वेश्चन है और आपकी जो मेगा टेस्ट होगा उसमें 150 क्वेश्चन होंगे। तो total around there will be 4500 questions and I will try to elaborate the difficult facts and the problem of interpretation after every test through a video class. Video class के ज़रिए मैं हर एक चीज़ को इंटरप्रेट करने की कोशिश करूँगा, डिफ़िकल्ट चीज़ें और कैसे क्वेश्चंस को घुमाया जा सकता है एग्ज़ाम हॉल में, उसको किस तरह से एक ही क्वेश्चन को 20 तरीके से पूछा जा सकता है या कई बार किस तरह से क्वेश्चंस के अलग-अलग आंसर बन जाते हैं जिसके कारण विवाद भी होता है, या एग्ज़ाम हॉल में किस तरह से ये स्ट्रेस क्रिएट हो सकता है, वो सारे उससे रिलेटेड आसपास के इर्द गिर्द के सारे क्वेश्चंस में पूरी व्याख्या सहित और इनकी पीडीएफ भी मिलेगी ऑनलाइन क्लासेज के ज़रिए, इनको इंटरप्रिटेशन भी आपका ये होगा और इन ऑनलाइन क्लासेज के माध्यम से प्रश्नों के पूछने के तरीकों का पूरा गहराई से वो विश्लेषण होगा। इस कोर्स की वैलिडिटी है अप टू नेक्स्ट एग्ज़ाम जब भी होगी। अब अगला क्वेश्चन ये बनता है कि ये एग्ज़ाम कब होगी। पहले मैं इसकी ये सारी चीज़ें Arya EduApp पे गूगल प्ले स्टोर डाउनलोड करके आप ये ले सकते हैं। और जनवरी माह से इसमें शिक्षा मनोविज्ञान के टेस्ट भी होंगे। ये पूरा का पूरा ये टाइम शेड्यूल इसमें दे रखा है। बाकी आप ऐप के अंदर जाओगे तो उसमें एक पीडीएफ आपको मिलेगी। ऐप में पेमेंट से पहले आप टेस्ट सीरीज़ का पूरा शेड्यूल आप इसमें देख सकते हैं। स्क्रीन पे तो आपको ये थोड़ा छोटा दिखेगा, लेकिन सभी चीज़ें आपको यहाँ पे इसमें अवेलेबल हैं। आधुनिक भारत के भी, विश्व के इतिहास के भी, प्राचीन मध्य हो ही गया, राजस्थान इतिहास, unit test, mega test, psychology के टेस्ट, ये सारा इस टेस्ट सीरीज़ का एक मेरा प्रयास होगा। अब अगला क्वेश्चन बनता है कि एग्ज़ाम कब होगी। आचार संहिता लग चुकी है, अभी विज्ञप्ति नहीं आएगी। बारह महीने से पहले एग्ज़ाम होने की संभावना बहुत क्षीण है, लेकिन जो बारह महीने बाद में जगेगा उसके लिए वो फिर अगले एग्ज़ाम की तैयारी कर लो। जो अभी से लग जाएगा वो जीत में है, जो धीरे धीरे इस पूरे पैटर्न को पढ़ते हुए करेगा तैयारी उसको इस चीज़ का फ़ायदा है। और मेरा जो पढ़ाने का तरीका है या टेस्ट का तरीका है वो है बड़े सीमित तरीके से आपको मैक्सिमम देना। मेरी जो ऑनलाइन क्लासेज हैं उनकी भी खास बात यही है कि लगभग 400 घंटे की क्लास में मैं पूरा इतिहास का टॉपिक पूरा कराने की कोशिश करूंगा कि इंस्टेड ऑफ हज़ार आठ सौ घंटे की 400 घंटे में ये पूरा सिलेबस हो जाए, ताकि स्टूडेंट रिवाइज कर सकें, अननेसेसरी डिटेल्स में नहीं जा सकें। और इसी थीम पे मैं आर्य भारतीय इतिहास को फिर से साढ़े तीन सौ पेज का भी एक वर्जन निकाल रहा हूँ, ताकि जो ब्रिलियंट स्टूडेंट हैं या एंट्री लेवल पे हैं, जिनको अपने ऊपर फेथ है, वो मिनिमम में मैक्सिमम चीज़ों को कवर कर सके। तो इसी थीम पर आपको अगर जो समझदार हैं, जिनको अपने ऊपर यकीन है, वो कर लेंगे काम। अभी आपको अगली भर्ती का इंतज़ार किए बिना तुरंत तैयारी में जुट जाना है। टेस्ट सीरीज़ मार्केट में और भी बहुत हैं, सभी की अच्छी टेस्ट सीरीज़ ही है, मैं ये मानता हूँ। तो आप कोई भी टेस्ट सीरीज़ लें, लेकिन उसमें अटेम्प्ट करने में डिसऑनेस्टी कतई नहीं करें। पिछले वर्षों के पेपर जहाँ तक सवाल है यूथ के, अरिहंत के, और मैं ख़ास तौर पर बार बार बताता हूँ, मैं पप्पू सिंह जी प्रजापत वाली जो टेस्ट सीरीज़ है वो जो ऑब्जेक्टिव टाइप की किताब है, वो आप ज़रूर लें। मैं आप देना मेरे को, आपके सामने दिखाता हूँ। और ये मैंने इस कदर पढ़ ली है, मैं इस उम्र में, देखिए ये पूरी फट चुकी है, इसमें सारी चीज़ें, क्योंकि मेरी इस उम्र में भी ये कोशिश रहती है कि कहाँ से कोई अच्छा क्वेश्चन बने। अच्छा इन्होंने कंपाइलेशन किया है, अच्छी चीज़ को आप लोगों तक पहुंचाना ये मेरा नैतिक दायित्व है। मैं कोई और पब्लिशर या कोई किसी चीज़ की इस तरह से प्रशंसा नहीं करेगा, लेकिन मुझे जो अच्छा लगा वो मैं आपके सामने बता रहा हूँ। और ये किताब आपके सामने है और इसकी जो जीर्ण शीर्ण हालत आप देख सकते हैं, ये दोनों तरफ से खुल गई है। ये मैं इस उम्र में, जबकि मुझे कोई कंपटीशन भी नहीं देना है, पर परीक्षार्थियों को किस वे में बेहतर बेहतरीन तैयारी कराई जाए, इसके लिए मैं ये सारी चीज़ें देखता हूँ। तो ख़ास तौर पर असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स के लिए तो ये बहुत ज़रूरी है। बाकी आपकी मर्ज़ी है, मैं प्रचार करूँगा तो आप कहोगे कि सर आप प्रमोट कर रहे हैं। मैं न तो सेल्फ प्रमोशन करता हूँ न किसी और का, लेकिन जो अच्छी चीज़ है मैं उसको वो ही बताता हूँ। और बाकी इससे सोशल मीडिया, विज्ञापनबाजी, इन चीज़ों से बहुत दूर रहता हूँ, क्योंकि आज के समय में स्टूडेंट्स को मिसगाइड करने में ये प्लेटफॉर्म भी बहुत बड़ा जिम्मेदार है। तो चलिए फिर कभी मिलते हैं फिर किसी क्लास के माध्यम से, और आप अपनी तैयारी जारी रखें, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखें, अपने स्टडी मटेरियल पे कॉन्फिडेंस रखें। आपके पास जो भी स्टडी मटेरियल है उसके बेसिस पे आप एग्ज़ाम को एनालिसिस कीजिए, आपको सफलता मिल जाएगी। Thank you.